नमस्कार दोस्तों, चली सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद के दोरा लिखी कहानी, जिसका नाम है सोहाग की साड़ी, चली कहानी शुरू करते हैं यह कहना भूल है कि दामपत्त सुके लिए इस्तरी पुरुष के सभाव में मेल होना आवश्यक है श्रीमती गौरा और श्रीमान कौर रतन सिंग में कोई बात न मिलती थी, गौरी उदार थी, रतन सिंग कौडी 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 को दातों से पकड़ते थे, वो हसमुक थी, रतन सिंग चिंता शील थे, वो कुल मरियादा पर जान देती थी, रतन सिंग इसे आटमबर समगते थे उनके समाजी के विवहार और विचार में भी गोहर अंतर था इहां उदार्ता की बाजी रतन सिंग के हाथ में थी गौरा को सहवोज से अपती थी बिद्वा विभा से घिर्णा और अच्छूतों के पिर्शन से ब्रोध रतन सिंग इन सभी विवस्थाओं के अनुमोदक थी राजनीतिक विशेयों में ये विभिन्निता और भी जटल थी गौरा बरतमान स्थिती को अटल अमर अपरी हाय समती थी इसलिए वो नरम गरम कॉंग्रेस सौराज होम रूल सभी से विरक्त थी कहती ये मुठी भर पड़े लिखे आदमी क्या बना लिंगे चने कहीं भाड फोड सकते हैं रतन सिंग पक के आशावादी थे राजनीतिक सभा की पहली पंक्तियों में बैठने वाले करम चेतर में सबसे पहले कदम उठाने वाले स्वदेश बिरतधारी और बहिशकार के पूरे अन्याई इतनी विशमताओं पर भी उनका दामपत जीवन सुक में था कभी कभी उनमें मतवेद अवश हो जाता पर बे समीर के बे जोंके थे जो इस्थर जिल को हलकी हलकी लहरों से आभूशित कर देते हैं बे पिर्चंड जोंके नहीं जिन से सागर पिपलब छेतर बन जाता है थोड़ी सी सदिच्छा सारी विशमताओं और मतवेदों का पिर्तिकार कर देती है बिदेशी कपड़ों की होलियां जलाई जा रही थी सेम सेवकों के जथे बिखारियों की भाती द्वारों पर खड़े हो होकर बिलायती कपड़ों की भिख्चा मागते थे और ऐसा कदाची थी कोई द्वार था जहां से उन्हें निराश होना पड़ता हो खदर और गाड़े के दिन फिर गए थी नयन सुखो नयन दुखो मलमल और तनजेव तनबेद हो गए थे रतन सिंग ने आकर गोरा से कहा लाओ अब सब विदेशी कपड़े संदूख से निकाल कर दे दो गोरा अरे तो इसी घड़ी कोई साइट निकली जाती है फिर कभी दे देना रतन वह लोग द्वार पर खड़े को लाहल मचा रहे हैं और तुम कहती हो फिर कभी दे देना गोरा तो ये कुझी लो और निकाल कर दे दो मगर ये सब हैं लड़कों के खेल घर फूंकने से न सुराज कभी मिला है और ना मिलेगा रतन मैंने कल ही तो इस बशे पर तुम से घंटों सिर्पची की थी और उस समय तुम उससे सहमत हो गई थी आज तुम फिर भही शंकाए करने लगी गोरा मैं तुम्हारे अपरसन हो जाने के डर से चुप हो गई थी रतन अच्छा शंकाए फिर कर लेना इस समय जो करना है वो करो गोरा लेकिन मेरे कपड़े तो न लोगे न रतन सब देने पढ़ेंगे बिलायत का एक सूत भी घर में रखना मेरे प्रण को भंग कर देगा इतने में राम टहले साइस ने बाहर से आकर पुकारा सरकार लोग जल्दी मचार हैं कहते हैं अभी कही महलों का चकल लगाना है और कोई गाड़े का टुकड़ा हो तो मुझे भी मिल जाए मैंने भी अपने कपड़े दे दिये हैं केसर महरी कपड़ों की एक गठ्री लेकर बाहर जाती हुई दिखाई दी रतन सिंग ने पूछा क्या तुम भी अपने कपड़े देने जाती हो केसर ने लजाते हुए कहा हाँ सरकार जब देश छोड़ रहा है तो मैं कैसे पहनू रतन सिंग ने गौरा की और आदेश पूर नेत्रों से देखा अब वो बिलंब ना कर सकी लजा से सिरजुकाई संदूख खोल कर कपड़े निकालने लगी एक संदूख खाली हो गया तो उसने दूसरा संदूख खोला सबसे उपर एक सुंदर रेशमी सूट रखा हुआ था जो कुणर सहब ने किसी अंग्रेजी कारखाने से सिलवाया था गौरा ने पूछा क्या ये सूट भी निकाल दूँ रतन हाँ हाँ इसे किस दिन के लिए रखोगी गौरा यदि मैं ये जानती कि इतनी जल्दी हवा बदलेगी तो कभी ये सूट न वनवाने देती सारे रूपिये खून हो गए रतन सिंग ने कुछ उत्तर न दिया तब गौरा ने अपना संदूख खोला और जलन के मारे सुदेशी बिदेशी सभी कपले निकाल निकाल कर फेकने लगी वो आवेश प्रभा में आ गई उसमें कितनी ही बहुमूल फैंसी जॉकेट साड़िया थी जिन्हें किसी समय पहन कर वो फूली न समाती थी बाजबाज साड़ियों के लिए तो उसे रतन सिंग से बार बार तकाजे करने पड़ते थे इस समय वो सब की सब आँखों में खटक रही थी रतन सिंग उसके भाओं को ताल रहे थे सोदेशी कपड़ों का निकाला जाना उन्हें अखा रहा था पर इस समय चुप रहने में ही कुशल समगते थे तिस पर भी दो एक बार बाद विवाद की नौबत आही गई एको बनारसी साड़ी के लिए तो वो जगड ही बैठे उसे गौरा के हातों से छीन लेना चाहा पर गौरा ने एक नमानी निकाल ही फेगा सहसा संदूक में से एक केसरिया रंकी तंजेब की साड़ी निकल आई जिस पर पक्के आचल और पल्ले टके हुए थे गौरा ने उसे जल्दी से लेकर अपनी गोद में छपा लिया रतन सिंग ने पूछा कैसी साड़ी है गौरा कुछ नहीं तंजेब की साड़ी है आचल पक्का है रतन तंजेब की है तब तो जरूर ही बिलायती होगी उसे अलग क्यों रख लिया क्या वो बनारसी सालियों से अच्छी है गौरा अच्छी तो नहीं है पर मैं इसे ना दूंगी रतन वहाँ विलायती चीज को मैं ना रखने दूँगा लाओ इधर दो गौरा नहीं मेरी खातिर से इसे रहने दो रतन तुमने मेरी खातिर से एक चीज भी न रखी मैं क्यों तमारी खातिर करूँ गौरा पैरो पढ़ती हूँ जिद ना करो रतन सौदेशी सालिय में से जो चाहे रख लो लेकिन इस विलायती चीज को मैं ना रखने दूँगा इसी कपड़े की बदौलत हम गुलाम बने ये गुलामी का दाग मैं अब नहीं रख सकता लाओ इधर गौरा मैं इसे ना दूँगी एक बार नहीं हजार बार कहती हूँ कि ना दूँगी रतन मैं इसे लेकर छोड़ूँगा इस गुलामी के पठके को इस दासत्व के बंधन को किसी तरह न रखूंगा गौरा नाहक जिद करते हो रतन आखिर तुमको इसे इतना प्रेम क्यों है गौरा तुम तो बाल की खाल निकालने लगते हो इतने कपड़े थोड़े हैं एक साली रख ली तो क्या हुआ रतन तुमने अभी तक इन होलियों का आशर ही नहीं समझा गौरा खूब समत्ती हूँ सब ढोंग है चार दिन में जोस ठंडा पड़ जाएगा रतन तुम केवल इतना बतला दो कि ये साली तुम्हें क्यों इतनी प्यारी है तो शायद मैं मान जाऊं गौरा ये मेरी स्वहक की साली है रतन जरा देर सोच कर तब तो मैं इसे कभी न रखूँगा मैं इस विदेशी बस्तर को ये शुभिस्तान नहीं दे सकता इस पवित्र संसकार का ये अपवित्र इसमिर्ती चिन घर में नहीं रख सकता मैं इसे सबसे पहले होली की भेंट करूँगा लोग कितने हदबुद्धी हो गए हैं कि ऐसे शुभ कारियों में भी विदेशी बस्तों का विवार करने में संकोच न करते थे मैं इसे अवश्य खोली में दे दूँगा गौरा कैसा असगुन मुह से निकालते हो रतन ऐसी सौहकी साड़ी का घर में रखना ही अशकुन अमंगल अनिष्ठ और अनर्थ है गौरा यूँ चाहें जबरजस्ती चिन ले जाओ पर खुशी से ना दूँगी रतन तो फिर मैं जबरजस्ती ही करूँगा मजबूरी है यह कहकर वो लबके कि गौरा के हातों से साड़ी छिलूँ गौरा ने उसे मजबूती से पकड़ लिया और रतन की और कातर नित्रों से देखकर कहा तुम्हें मेरी सिर की कसम केसरी महरी बोली बफू जी के इच्छा है तो रहने दीजिए रतन सिंग के बड़े हुए हात रुख गए मुख मलिन हो गया उदास होकर बोले मुझे अपना बिरत तोड़ना पड़ेगा पिरतिग्या पत्र पर जूटे हस्ताक्छर करने पड़ेंगे खैर यही सही शाम हो गई थी दौर पर सौयम सेबक सोर मचा रहे थे कौर सहाब जल्दी आईए शिरी मती जी से भी कह दीजिए हमारी प्रातना सुएकार करें बहुत तो देर हो रही है उधर रतन सिंग असमंजस में पड़े हुए थे कि पिर्तग्या पत्र पर कैसे हस्ताक्छर करूं बिदेशी बस्तर घर में रखकर सोदेशी ब्रत का पालन क्यों कर होगा आगे कदम बढ़ा चुका हूँ पीछे नहीं हटा सकता लेकिन पिर्तग्या का अक्छर अशा पालन करना अभिष्टो भी तो नहीं केबल उसके आशे पर लक्छ रहना चाहिए इस अभिचार से मुझे पिर्तग्या पत्र पर हस्ताक्छर करने का पूरा अधिकार है तरिया हट के सामने किसी की नहीं चलती यूँ चाहूं तो एक ताने में काम निकल सकता है पर उसे बहुत दुख होगा बड़ी भाबुक है उसके भावों का आधर करना मेरा करतब में है गौरा भी चिंता में डूबी हुई थी सुहाग की साली सुहाग का चिन है उसे आग कितने अशकुन की बात है ये कभी-कभी बालकों की भाती जिद करने लगते हैं अपनी धुन में किसी की नहीं सुनते बिगरते हैं तो मानों मूही सीधा नहीं होता लेकिन बेवेचारे भी तो अपने सिध्धान्तों से मजबूर है जूट से उन्हें घिर्णा है पृतिग्या पत्र पर जूटी सुकृती लिखनी पड़ेगी उनकी आत्मा को बड़ा दुख होगा घोर संकट में पड़े होंगे ये भी तो नहीं हो सकता कि सारे शहर में सुदेशा नुराग्यों के सिर मौर बनकर उसो पृतिग्या पत्र पर हस्ताक्षर करने से आना कानी करें कहीं मूँ दिखाने को जगह न रहेगी लोग समझेंगे बना हुआ है पर शकुन की चीज कैसे दे दूँ इतने में उसने राम टहल साइस को सिर पर कपड़ों का गठर लिए बाहर जाते देखा केसर महरी भी एक गठर सिर पर रखे हुए थी पीछे पीछे रतन सिंग हाथ में पृतिग्या पत्र लिए जा रहे थे उनके चेहरे पर गिलानी की जलक थी जैसे कोई सच्चा आदमी जूटी गबाही देने जा रहा हो गौरा को देखकर उन्होंने आँखें फैलनी और चाहा कि उसकी निगा बचा कर निकल जाओं गौरा को ऐसा जान पड़ा कि उनकी आँखें डबडबाई हुई हैं वो बोली रुक जाओ रतन जाने दो दिग ना करो लोग बाहर खड़े हैं उन्होंने चाहा कि पत्र को छिपा लूँ पर गौरा ने उसे उनके हातों से छीन लिया उसे गौर से पड़ा और एक छड़ चिंता मंगन रहने के बाद बोली बो साड़ी भी लेते जाओ रतन रहने दो अब तो मैंने जूट लिखी दिया गौरा मैं क्या जानती थी कि तुम ऐसे कड़ी पृतिग्या कर रहे हो रतन ये तो मैं तुमसे पहले कह चुका था गौरा मेरी भूल थी छमा कर दो और इसे लेते जाओ रतन जब तुम इसे देना अशकुन समत्ती हो तो रहने दो तुम्हारी खातिर थोड़ा सा जूट बोलने में मुझे कोई आपती नहीं गौरा नहीं लेते जाओ अमंगल के भैसे तुम्हारी आत्मा का हनन करना नहीं चाहती ये कहकर उसने अपनी सुहाग की साड़ी उठा कर पती के हाथों में रख दी रतन ने देखा गौरा के चेहरे पर एक रंग आता है एक रंग जाता है जैसे कोई रोगी अंतरस्तो विशम बेदना को दबाने की चेश्टा कर रहा हो उन्हें अपनी अहिर्देता पर लज्जा आई हाँ केबल अपने सिद्धान की रक्षा के लिए अपनी आत्मा के समान के लिए मैं इस देवी के भावों का बढ़ कर रहा हूं यह थ्याचार है साड़ी गोरा को दे कर बोले तुम इसे रख लो मैं पिर्तिग्या पत्र को फाले डालता हूं गोरा ने दर्टा से कहा तुम ना ले जाओगे तो मैं खुद जाकर इसे दे आऊंगी रतन सिंग विवश हो गए साड़ी ली और बाहर चले आए उसी दिन से गोरा के हिर्दय पर एक बोज सा रहने लगा वो दिल बहलाने के लिए नाना उपाय करती जलसों में भाग लेती सेर करने जाती मनोरंजक पुस्तकें पढ़ती यहां तक कि कई बार नियम के विरुद थेटरों में भी गई किसी परकार अमंगल कलपना को शांत करना चाहती थी पर यह आशंका एक मेह मंडल की भाती उसके हिर्दय पर चाही रहती थी जब एक पूरा महीना गुजर गया और उसकी मांसिक बेदना दिनों दिन बढ़ती ही गई तो कौर सहब ने उसे कुछ दिनों के लिए अपने इलाके पर ले जाने का निश्य किया वो अक्सर धिहातों में पिरचार का काम करने जाया करते थे पर अब अपने गाउं से बाहर न जाते या जाते तो संदिह तक जरूर लोटाते उनकी एक दिन की देर उनका साधारल सिर्दर्द और जुकाम उससे अविवस्तित कर देते थे बो बखुदा बुरे सोपने देखा करती किसी अनिश्ट के कालपनिक अस्तित्व की छाया उसे अपने चारो और मड़ाती हुई पिर्तीत होती थी बो तो दिहांत में पड़ी हुई आशंकाओं की कटपुतली बनी हुई थी इधर इसकी सुहाक की साड़ी सुदेश प्रेम की बेदी पर भस्म होकर सुर्द्धी प्रदाइनी भभूत बनी हुई थी दूसरे महीने के अन्त में रतन सिंग उसे लेकर लोट आए गौरा को बापसाई तीन-चार दिन हो चुके थे पर असबाब के सम्हालने और नियत इस्थान पर रखने में वो इतनी व्यस्त रही कि घर से बाहर न निकल सकी थी कारल ये था कि केसर महरी उसके जाने के दूसरे ही दिन घर छोड़ कर चली गई थी और अभी तक इतनी चतुर दूसरी महरी मिली न थी कुंगर साहब का साइस राम टहल भी छोड़ गया था बेचारे कोचवान को साइस का भी काम करना पड़ता था संद्या का समय था गौरा बरामदे में बैठी आकाश की ओर एक टुक होकर ताक रही थी चिंतगरिस्त प्राणियों का एक मात्र यही अबलंभ है सहसा रतन सिंग ने आकर कहा चलो आज तुम्हें सोदेशी बाजार की सेर करा लावें यह मेरा ही प्रस्ताओ था पर चार दिन इहां आय हो गए उधर जाने का अपकाश ही न मिला गौरा मेरा तो जाने को जी ही नहीं चाहता यहीं बैठ कर कुछ बातें करो रतन नहीं चलो देखावें एक घंटे में लोट आवेंगे अंद में गौरा राजी हो गई इधर महीनों से बाहर न निकली थी आज उसे चारो तरफ एक विचित्र शोभा दिखाई दी बाजार कभी तनी रोनक पन न था बो सोदेशी बाजार में पहुँची तो जिलाहों और कोरियों को अपनी अपनी दुकाने सजाए बैठा देखा सहसा एक विरध कोरी ने आकर रतन सिंग को सलाम किया रतन सिंग चौकर बोले राम टहल तुम अब कहा हो राम टहल का चेहरा श्री संपन था उसके अंग अंग से आत्म सम्मान की आभा जहलक नहीं थी आँखों में गौरब जोती थी रतन सिंग को कभी अनुमान न हुआ था कि अस्तवल साफ कन्ने बाला बुढ़ा राम टहल इतना सौम में इतना भधर पुरुश है वो बोला सरकार अब तो अपना कारोबार करता हूँ जब से आपकी गुलामी छोड़ी तब से अपने काम में लग गया आप लोगों की निगा हम गरीब पर हो गई हमारा भी गुजर हो रहा है नहीं तो आप चानते ही है कि किस हालत में पढ़ा हुआ था जात का कोरी हूँ पर पापी पेट के लिए चमार बन गया था रतन तो भाई अब मुह मीठा कराओ यह बाजा लगाने की मेरी ही सला थी बिकरी तो अच्छी होती है न राम टहल हाँ सरकार आजकल खूब बिकरी हो रही है माल हातों हात उड़ जाता है इहां बैठते हुए एक महीना हो गया पर आपकी किरपा से लोगों के चार पैसे थे बे बेवाक हो गए भगवान की दया से रूखा सूखा भोजन भी दोनों समय मिल जाता है और क्या चाहिए मालकिन की सुहा की साड़ी का खूली में आना कहिए और बाजार का चमकना कहिए लोगों ने कहा जब इतने बड़े आदमी होकर ऐसे शकुन की चीज की परवा नहीं करते तो फिर हम विदेशी कपने क्यों रखें जिस दिन खूली जली है उससे दो-तीन दिन पहले ही सरकार इलाके पर चले गए थे उसके पहले भी सरकार कई दिनों तक घर से बहुत कम निकलते थे मैं तो यही कहूंगा कि ही सारी माया उसी सुहा की सारी की है इतने में एक अध्यल इस्तरी गोरा के सामने आकर खड़ी हो गई और बोली बहु जी मुझे भूल तो नहीं गई गोरा ने सिरु उठाया तो सामने केसरी महरी खड़ी थी वो सुंदर सारी पहने हुए थी हाथ पाव में मामूली गहने भी थे चेहरा खिला हुआ था स्वाधीन जीवन का गोरब एक-एक भाव से प्रेस फुटित हो रहा था गोरा ने कहा इतनी जल्दी भूल जाओंगी अब कहा हो हमें लोटने भी न दिया बीच में ही उड़ भागी केसर क्या करूं सरकार अपना काम चलते देखकर सबर न हो सका जब तक रोजगार न चलता था तब तक लाचारी थी फेट के लिए सेवा टहल करम कुकरम सभी करना पड़ता था अब आप लोगों की दया से हमारे भी दिन लोटे हैं अब दूसरा काम नहीं किया जाता अगर बाजार का यही रंग रहा तो अपनी कामाई खाए न चुकेगी ये सब आपकी साड़ी की महमा है उसकी बदौलत हम गरीबों के कितने ही घर बस गए एक महीना पहले इन दुकान बालों में से किसी को रोटियों का ठिकाना ना था कोई साइसी करता था कोई तासे बजाता था यहां तक कि कई आदमी महतर का काम करते थे कितने ही भीक मांगते थे अब सब अपने अपने धंदों से लग गए सच पूछो तो आपकी सुहाग की साली ने हमें सुहागिन बना दिया नहीं तो हम सुहागिन होते हुए भी बिदभाएं थी सच कहती हूँ सैकलो जबानों से नित यही दुआ निकलती है कि आपका सुहाग अमर हो जिसने हमारी रांड जाती को सुहाग दान दिया रतन सिंग एक दुकान पर बैठ कर कुछ कपड़े देखने लगे गोरा का भाव खेर दें आनंद से पुलकित हो रहा था उसकी सारी अमंगल कल्पनाए सौपनो बिरतो बिच्छिंदर होती जाती थी आँखें सजल हो गई थी और सुहाग की देवी अश्रू संचित नेतरों के सामने खड़ी आचल फैला कर उसे आशीरवाद दे रही थी उसने रतन सिंग को भक्ती पूर आँखों से देखकर कहा मेरे लिए भी एक साड़ी ले लो जब गउरा यहां से चली तो सड़क की विजलिया जिल चुकी थी सड़कों पर खूब पिरकाश था उसका हिर्दे भी आनंद के पिरकाश से जगमगा रहा था रतन सिंग ने पूछा सीधे घर चलू गउरा नहीं चाउनी की तरफ होते चलो रतन बाजार खूब सजा हुआ था गउरा यह जमीन लेकर एक इस्थाई बाजार बनवा दो सोदेशी कपड़ों की दुकाने हो और किसी से किराया न लिया जाए रतन बहुत तो खर्च पड़ेगा गउरा मकान बेच दो रूपिय ही रूपिय हो जाएंगे रतन अच्छा और रहे कहां पेड़ तले गउरा नहीं गाउवाले मकान में रतन सोचूंगा गउरा जरा देर में बोली इलाके भन में खूब कपास की खेती कराओ जो कपास वोई उसकी बेगार माफ कर दो रतन हां तद्बीर अच्छी है दूनी उपज हो जाएगी गउरा कुछ हो सोच नेके बाद बोली लकडी बिना दाम दो तो कैसा हो जो चाहे चर्खे बनवाने के लिए काट ले जाए रतन लूट मच जाएगी गउरा ऐसी बेईमानी कोई न करेगा जब उसने गाड़ी से उतर कर घर में कदम रखा तो चित शुभो कलपनाओं से पिरफुलित हो रहा था मानू कोई बचड़ा खूटे से खुल कर किलो लें कर रहा हो तो दोस्तो ये कहानी थी मंशी पिरमजंत के दौरा लिखी जिसका नाम था सुहाक की साड़ी कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना अच्छी लगी हो तो प्लीजिसे एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लेना मिलते हैं गली किसी नई कहानी के साथ